This is a 4 bedroom house plan design. तो स्टार्ट करेंगे यहाँ पर हम डिज़ाइन। स्टार्ट करने से पहले और भी कुछ यहाँ पर हमें ऐड करना है, GL to PL, और इधर देखिए ऐसे रहेगा। तो हाइट कितना आएगा हम बाद में दिखाएंगे। पहले हमें यहाँ पर जो है 4 फीट का डिज़ाइन करना है, 4 बेडरूम का। तो कितना है मेजरमेंट वो भी हम बाद में दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें 3 इंच, इधर 3 इंच, इधर 3 इंच, इधर 3 इंच और इधर 3 इंच, ऐसे करके इधर रखना है। उसके बाद यहाँ पर 12, उसके बाद यहाँ पर 6, ऐसे यहाँ पर ऐड करना है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इधर से इसको लेकर हम इतना तक लेकर जाएंगे और इसको भी इतना तक लेकर जाएंगे, ठीक है। तो <clears throat> उसके बाद हमें जो मेन यहाँ पर डोर विंडो कहाँ पर रहेगा सब कुछ हम यहाँ पर ऐड करेंगे। तो पहले हमें इसके बाद डोर यहाँ पर ऐड करना है 7 feet by 3 feet 6 inch height में इधर एक डोर, मेन डोर। नेक्स्ट यहाँ पर एक रूम, इसका जो डोर आएगा 7 feet by 3 feet guest room इधर आएगा, ओके। तो नेक्स्ट हमें और भी एक रूम है यहाँ पर डोर ऐड करना है इधर से 7 फीट बाई 3 फीट, तो इसको भी हम यहाँ पर डोर आउट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट इधर एक डोर क्रिएट करना है। तो एक एक रूम का जो डोर है यहाँ पर हम मेजरमेंट के साथ आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पर 7 फीट बाई 3 फीट, तो आप इसको थोड़ा सा बड़ा भी कर सकते हैं, वो डिपेंड करेगा आपके ऊपर, ओके। <clears throat> Next इधर 7 feet by 2 feet 6 inch. Next इधर 7 feet by 2 feet 6 inch, तो इसको भी हम ऐसे इधर से आउट करेंगे, ठीक है। तो इसको हमने कर दिया है। नेक्स्ट डोर यहाँ पर kitchen room 7 feet by 3 feet, okay. इसका भी डोर हमने यहाँ पर सॉरी इधर से नहीं, इधर से करेंगे, ठीक है, इधर से 7 फीट बाई 3 फीट। इधर से भी एक डोर हमने कर दिया है। यहाँ पर एक बेसिन रहेगा, ठीक है। तो उसके बाद इधर हमें 2 फीट 4 इंच हाइट में, 2 फीट 4 इंच हाइट में यहाँ पर हमें ऐसे मेजरमेंट रखना है। तो चलिए हम उसके बाद इसके अंदर इसका जो विंडो यहाँ पर हम ऐड करेंगे। उससे बाद उसके पहले इधर भी एक रूम है, इसका हम डोर पहले करेंगे 7 फीट बाई 3 फीट। ओके, तो एक एक रूम का डोर कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर विंडो के बारे में हम यहाँ पर रेडी करेंगे। विंडो 7 फीट, इधर 4 फीट, तो इधर रहेगा 7 फीट, इधर 4 फीट, तो 7 बाई 4। ओके, नेक्स्ट इधर भी डोर, इधर भी डोर। ओके, ऐसा ऐसा रहेगा फ्रंट साइड। इसके बाद इधर आएगा 7 फीट हाइट, इधर 4 फीट। इधर भी हम डोर विंडो ऐड करेंगे, इधर भी विंडो ऐड करेंगे। नेक्स्ट इधर, नेक्स्ट इधर, इधर भी हमें डोर ऐड करना है, सॉरी विंडो। नेक्स्ट इधर 4 साइड में हम ऐसे विंडो क्रिएट करेंगे। तो इधर भी इस रूम के अंदर एक विंडो हमें चाहिए, किचन का विंडो इधर चाहिए, ये जो रूम है इसका विंडो इधर चाहिए। ऐसे करके हम यहाँ पर जो विंडो है यहाँ पर ऐड कर दिया है। तो रेफरेंस लाइन इधर से हम डिलीट कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर जो विंडो एरिया है यहाँ इधर से हम आउट कर देंगे। तो कंप्लीट हो गया। उसके बाद हमें क्या करना है, इसके अंदर कुछ फर्नीचर और लाइन ऐड करना है। तो फाइनल यहाँ पर हमने जो लेआउट है इसको कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर वॉश एरिया के साथ, यहाँ पर कुछ फर्नीचर के साथ यहाँ पर हमने ऐड किया है। तो चलिए हम इसका जो डिटेल्स है, इसका जो मेज़रमेंट है आपके साथ हम शेयर करेंगे। जो 4 बेडरूम के साथ क्या क्या है, कहाँ पर टॉयलेट, बाथ सब कुछ है, हम इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो एक बार आप देख लीजिए इधर से क्या क्या है। पहला जो पार्ट है फ्रंट पार्ट, हम रूम के अंदर जाएंगे। इधर एक डाइनिंग टेबल है, ठीक है। यहाँ पर भी आप सोफ़ा यूज सेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक bedroom, left side right side, यहाँ पर किचन, यहाँ पर वॉश एरिया, यहाँ पर स्टेयर, स्टेयर के नीचे सोफ़ा सेट, यहाँ पर एक बेडरूम, यहाँ पर टॉयलेट एंड बाथ। इसके लिए देखिए थोड़ा सा इसको हमने एक्सटेंड कर दिया है वॉल, ओके। और एक बार देखिए इसके साथ अटैच टॉयलेट, इसके साथ attach toilet and bath, common bath and latrine इधर से आएगा दो बेडरूम के लिए। तो पहला जो है स्टडी कम किड्स रूम, यहाँ पर बेड, ओके। देखिए ऐसा बेड रहेगा। तो बेड हम थोड़ा सा ऊपर की तरफ लेकर आएंगे ऐसा, ठीक है। तो चलिए हम इसका डिटेल्स आपके साथ शेयर करते हैं, क्या है इसका मेज़रमेंट। तो इसका मेज़रमेंट इधर से हम इधर तक रखेंगे 30 फीट और इधर 44 feet. 30 by 44 total square feet कितना है देखिए, हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे कैलकुलेटर के थ्रू। 30 into 44 1320 square feet, ठीक है। 1320 स्क्वायर फीट का जो house design है, इधर 12 बाई 13, इधर 13 बाई 12, इधर 10 बाई 10 और इधर 12 बाई 13, इधर 8 feet 7 inch by 6 7 feet 6 inch, यहाँ पर 3 फीट 11 इंच, यहाँ पर किचन, यहाँ पर attach toilet and bath 4 feet 4 by 6 feet 3, यहाँ पर 7 फीट बाई 4 फीट 6, यहाँ पर एक सीबी एरिया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए common toilet 6 feet 3 by 4 feet 4। उसके बाद drawing dining area 16 feet 9 inch और यहाँ पर 16 feet 4 inch. Total hall room, यहाँ पर एक lobby area 6 feet 4 inch wide, यहाँ पर जो porch area 4 feet 8 inch, okay, और यहाँ पर 10 फीट। तो इसके अंदर यही था plan. टोटल स्क्वायर फीट भी आपको मिल गया है। तो इसका टोटल खर्चा आएगा, इसके साथ इंटू करेंगे 1350, 17 लाख से 20 लाख के अंदर आपका ये डिज़ाइन कर हिसाब से घर बनाएंगे तो आपको हो जाएगा, यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, करने के लिए। तो यही था plan और डिज़ाइन। तो thank you watching this video.